अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। और जी आज मैं आपके साथ एक ऐसी Instant Mithai की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बिना गैस जलाए ही आप इसे आसानी से बना सकते हैं और इस वीडियो को देखने के बाद तो बच्चे भी इसे बहुत ही आसानी से बना लेंगे। और अगर एक बार आपने इसको टेस्ट कर लिया ना तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे, बाकी सारी ही मिठाइयों को आप भूल जाने वाले हैं। तो चलिए बिना गैस जलाए इस मिठाई को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पाँच सौ ग्राम भुने हुए चने लिए हैं। तो इस बर्फ़ी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पाँच सौ ग्राम चने लिए हैं। आप चाहें तो आप इससे कम या फिर ज़्यादा चने से भी इस बर्फ़ी को बना सकते हैं। तो अब हम इन चनों के छिलकों को निकाल कर इन्हें बिल्कुल साफ़ सुथरा कर लेंगे। तो ये देखिए, इन चनों को मैंने बिल्कुल साफ़ कर लिया है और इनके छिलकों को मैंने अलग कर दिया है। तो कम से कम सौ ग्राम छिलके निकले हैं 500 ग्राम चने में से। तो अब हमारे ये जो चने हैं सिर्फ 400 ग्राम रह गए हैं। इस बर्फ़ी में शामिल करने के लिए मैंने यहाँ पे 100 ग्राम अखरोट लिए हैं। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट शामिल कर सकते हैं। अखरोट हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, तो हो सके तो आप इसको स्किप ना करें। तो अब इस मिक्सी जार में हम आधे चने डाल देंगे और आधे ही हम इसमें अखरोट भी ऐड कर देंगे और इन दोनों को मिला करके हम अच्छे से इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, मैंने आधे अखरोट इसमें ऐड कर दिए हैं। और अब इसके साथ ही हम इसमें अच्छी खुशबू के लिए ऐड कर देंगे आधा चम्मच हरी इलायची का पाउडर। अब इन तीनों चीज़ों का हम एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए आप, मैंने बिल्कुल बारीक इसका एक पाउडर बना लिया है। आप देख सकते हैं ये इस तरह से हल्का सा दरदरा पाउडर है इसका। तो अब इस पाउडर को हम इस थाली में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी सी थाली ले ली थी। आप जब भी इस रेसिपी को बनाना तो एक बड़ी सी थाली ले लें ताकि आपका जो पाउडर है वो आसपास ना बिखरे। अब जो वो बचे हुए चने हैं ना, उन्हें भी हम मिक्सी जार में डाल देंगे और साथ में जो बचे हुए हमने अखरोट रखे हुए थे वो भी इसके साथ ही डाल देंगे। और आधा चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे हरी इलायची का पाउडर और इसको फिर से हम पीस लेंगे। तो ये देखिए, फिर से हमारा पाउडर पीसकर अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसे भी हम इस थाली में निकाल देंगे। अच्छे से मैंने जार में से निकाल कर इस थाली में डाल दिया है सारे पाउडर को। अब इसमें हम ऐड करेंगे सूखा नारियल का बूरा। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम सूखे नारियल का बूरा लिया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इस मिठाई में हम मावे का इस्तेमाल नहीं करेंगे, पर इसके अच्छे टेस्ट के लिए हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम मिल्क पाउडर ले लिया है। इसके साथ ही हम इसमें 400 ग्राम के करीब हम ये शक्कर का बूरा ऐड कर देंगे। इसे तगार भी कहा जाता है, ये कच्ची शक्कर नहीं होती है और इसे आप कच्ची चीज़ों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे आपको कोई नुकसान नहीं होता है और ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। आप इस शक्कर के बूरे को घर पे आसानी से बना सकते हैं। हलवाई लोग ज़्यादातर इसी का इस्तेमाल करते हैं जब वो मिठाई बनाते हैं। चलिए जी, तो वीडियो पूरी होने से पहले इसे लाइक और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर दें, क्योंकि वीडियो पूरी होने के बाद आप लाइक और SUBSCRIBE करना भूल जाते हैं। आपके एक लाइक कर देने से हमें बहुत खुशी मिलती है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें। अब इन सारी ही चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, मैंने दोनों हाथों से इन्हें बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे घी। तो यहाँ पे मैंने मेल्ट किया हुआ घी लिया है, ये 50 ग्राम घी है। तो अभी हम इसमें आधा घी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमें इस मिक्सचर को दोनों हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसमें गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए। ये देखिए, मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसको और फिर से हम ये आधा बचा हुआ घी इसमें ऐड कर देंगे।
और फिर से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तकरीबन दो चम्मच ही घी का इस्तेमाल किया है मैंने इस मिठाई के लिए। ये देखिए, दोनों हाथों से हम इस तरह से इसको अच्छे से मसल लेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ वगैरह ना रहें। तो अब हम इस मिक्सचर को बाइंड करने के लिए इसमें दूध का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कप भर के दूध ले लिया है। तो अब इस मिक्सचर में हम थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते जाएँगे और इसे बाइंड करते जाएँगे अच्छे से। हमें इसे आटे की तरह नहीं गूंदना है, बस इसे हमें इकट्ठा कर लेना है सबको। और दूध को आपने इकट्ठा नहीं डालना है, बल्कि थोड़ा थोड़ा करके डालना है। तो ये आप देख सकते हैं कि तकरीबन एक कप दूध इसमें लगा है पूरे ही मिक्सचर को अच्छे से बाइंड करने में। ये आप देख सकते हैं इस तरह से हमें इस मिक्सचर को बाइंड कर लेना है। इससे ज़्यादा नहीं करना है, वरना आपकी जो मिठाई है वो अच्छी नहीं बनेगी। तो अब इस मिक्सचर को हम साइड में रख देंगे और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो मिठाई के बॉक्स। ये आप देख सकते हैं, ये एक किलो वाला मिठाई का बॉक्स है और ये दूसरा बॉक्स जो है ये 500 ग्राम मिठाई का है। तो जब भी मेरे घर कोई मिठाई वगैरह आती है ना तो मैं उसके बॉक्स खाली करके फेंकती नहीं हूँ, बल्कि उन्हें संभाल कर रख लेती हूँ ताकि मैं उन्हें इस तरह से इस्तेमाल कर सकूँ। मैंने इस मिठाई के बॉक्स में एक प्लास्टिक काट कर बिछा दिया है इसी के नाप का, और अब उस पर हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे ताकि जो हमारी मिठाई है ये ना चिपके इसमें। और ऑयल लगाने के बाद मैं इसमें थोड़े से कटे हुए पिस्ता रख दूँगी ताकि हमारी मिठाई जो है और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। और उसके साथ ही मैं इसमें थोड़े से गुलाब की पत्तियाँ भी रख दूँगी। अब हम इस बॉक्स में थोड़ा थोड़ा करके ये मिक्सचर रखते जाएंगे। ये देखिए, इस तरह से बिखेरते हुए आपने रख देना है। ये देखिए, इस तरीके से आप फैलाते हुए इसे रख दें। वैसे तो इस तरह की मिठाई बनाने के लिए हमें मोल्ड की ज़रूरत लगती है, पर अगर वो ना हो आपके पास तो आप इस तरह से मिठाई के बॉक्स में भी इस मिठाई को अच्छे से जमा सकते हैं। तो आपके घर पे भी जब कोई मिठाई वगैरह आए ना तो आप उनके बॉक्स को, खाली बॉक्स को इस तरह से अवेयर के रख लें और फिर इस तरह से आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैंने सारा ही मिक्सचर जो है वो इस बॉक्स में डाल दिया है। तो अब इस बचे हुए मिक्सचर को हम साइड में रख देंगे और इस चम्मच की मदद से हम इसे अच्छे से चिकना कर लेंगे। मैंने इस चम्मच में ना पीछे ऑयल लगा लिया है ताकि ये जो मिक्सचर है इसमें ना चिपके। अगर ज़रूरत लगे तो आप बार बार इस चम्मच में ऑयल लगा सकते हैं। ये देखिए, मैंने फिर से इसमें ऑयल लगा लिया है और फिर से मैं इसको अच्छे से चिकना कर दूँगी और चिकना करने के बाद हम इसको फ्रिज में रख देंगे एक से डेढ़ घंटे के लिए। तो जब तक कि हमारी मिठाई सेट होती है तब तक हम ये बचे हुए मिक्सचर के लड्डू बना लेते हैं। या तो आप इस बचे हुए मिक्सचर से दूसरे बॉक्स में मिठाई जमा लें या फिर आप इस तरह से लड्डू बना लें। तो यहाँ पे मैं छोटे साइज़ के लड्डू बना रही हूँ। ये आप देख सकते हैं एक लड्डू हमारा बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए कितना परफेक्ट दानेदार हमारा लड्डू बना है। इसी तरह से मैं सारे लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लूँगी।
ये देखिए, लास्ट में मैंने सबसे छोटा लड्डू बनाया है, इसे मैं छत पर डालने वाली हूँ। वैसे तो मैं रोज़ ही चिड़िया, कौवे और गिलेतरी वगैरह के लिए खाना रखती हूँ छत पर, मगर जब कुछ मीठा या कुछ स्पेशल बनाती हूँ तो फिर मैं उनके लिए याद से ज़रूर रख देती हूँ। तो आप भी इन लोगों के लिए थोड़ा सा खाना आंगन या फिर छत में ज़रूर रखा करें, क्योंकि ये बेज़ुबान जानवर होते हैं और ये हमारे लिए बहुत दुआ करते हैं। मैं इन लड्डुओं पे थोड़ी सी कच्ची चिरौंजी लगा रही हूँ, आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट इस पर लगा सकते हैं। ये देखिए, मेरे पास यही थी तो मैंने इन्हें ही लगा दिया इस पर। आप इन्हें बेसन के लड्डू और बेसन की बर्फ़ी भी कह सकते हैं और आप इन्हें एक महीने के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होंगे। लीजिए, इधर हमारी बर्फ़ी भी अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इस बॉक्स से इसे बाहर निकालेंगे। तो ये मैंने एक बड़ी सी प्लेट रख दी है इस पर और इस तरह से हम इसको पलट लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से निकल जाती है ये। अब बिल्कुल हल्के से पकड़कर हम इस बॉक्स को अलग कर देंगे। ये देखिए कितनी परफेक्ट तरीके से हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है ये। ये आप देख सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से सेट हो चुकी है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। तो आप अपने पसंद के किसी भी साइज़ में से कट कर सकते हैं। आपने इसे बिल्कुल हल्के हाथों से कट करना है ताकि ये टूटे नहीं। ये देखिए, मैंने इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से अच्छे से कट कर लिया है और काफ़ी बढ़िया और बेहतरीन इसके पीसेस कट हुए हैं। ये आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट हमारी मिठाई बनकर के तैयार हुई है। आप इसको बेसन की बर्फ़ी भी कह सकते हैं, बेसन चकती भी कह सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है इसका। मुंह में जाते ही घुल जाने वाली बर्फ़ी बनकर के तैयार हुई है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और फटाफट से चैनल को SUBSCRIBE कर लें, क्योंकि मैं अपने चैनल पे ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी और रेमेडी शेयर करती रहती हूँ। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखें, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी और आप इसके दीवाने हो जाओगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।